हलो दोस्तो गुड मॉर्णिंग सबस्ते का लादाप कैसे हो आप सब मेरा नाम मुहम्मद अलीम है और आप देख रहे हो मिश्टर वुलोग बारा बंकी यूटूब चैनल दोस्तो यह जो बारा बंकी से आयोध्या के लिए जो डबल लाइन का काम चल रहा है उसके लिए हम अ सवली की जो डबल लाइन का काम है वो पूरा हो चुका है और सवी से मलाब रास्ता एक्डम पूरी क्लीन है एक्डम परफेक्ट हो गई है बहाया इस से बल्ली बिछाना बाकी रह गया है बल्ली बिछाकर बस लाइन बिछा देेंगे बस है न ट्राइल उगरा होना सुरू हो जाएगा लग घग मेरे समझ से एक दो महिना का टाइम अभी लग जाएगा और जो जहां जहां कोई नाले या नदी हैं वहां पर पुलिहा उगरा भी कंप्लीट हो चुकी हैं मैं आपको थोड़ा बैक कैमरे से दिखाता हूं यहां का यह देखिएए सायद खान प्रसायद दिख रहा होगा इससे अधर बीकाम चल रहा है दोस्तों और हमारे कुछ दोस्त मिल गए है क्या है थीख है तो काम यहाँ चल रहा कुछ देखने के तह क्या प्शस्तकर प्राइइए फैट के देखिकर पर था अच्छा तो सब्सक्राइब देखा यह देखिए यहां पे ट्रक गरा भी चलने हैं बहुत जोर सोर से सहिद खानपूर का रेलवे इस्टेशन बन रहा है तो दोस्तों आपको पता ने कि यह भी लोकल ट्रेन जो है जो एध्या से लखनौ और लखनौ से अध्या को जाती थी वह भी बंद कर दी गई है काफी दिन से बंद है और केवल इस्पिसल ट्रेन ही चलती है गोरक पूर्ट लखनौ जो बंदे भारत एक्सप्रेस है वह चलती है और दिली से फैजाबाद फैजाबाद तो दिली यह ट्रेने चलती है अभी और बाकी दो-तीन ट्रेने हैं जो चल रही है इस पर इस रूट पर लखनौ टू एध्या वाली रूट पर तो बाकी ट्रेने अभी डाइवर्ट है गोरक पूर की साइद या सुल्तानपूर के साइद से जा रही है तो अभी यहां पर काम चल रहा गाइस जैसे होता है मैं आगे आपको अपडेट देता हूं जितनी जल्दी काम खतम होता है आपको नेस्ट वीडियो में आपको बताएंगे हम तो गाइस आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें सेयर करें सब्सक्राइब करें चैनल क और हम मिलते हैं नेस वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैभारत